दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे England women versus Pakistan women के बीच खेले जाने वाले टी ट्वेंटी I match के बारे में। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए, लिंक पर क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ दोस्तों, तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही कराए, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी टीम के बारे में, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। साथ ही साथ में अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा है तो इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि यार एक वीडियो बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब करोगे, मुझे भी सपोर्ट मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ अब तक आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी आप सभी भाइयों ने कर दिया होगा। दोस्तों अब बात करें हमारी टीम के बारे में, विकेट कीपर में एमी जॉन्स का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, जो कि नंबर छः आपको बैटिंग करते हुए नजर आएगी। लास्ट मैच के बारे में बात करें, सैंतीस रन इन्होंने करे, उससे पहले पचास रन इन्होंने करे थे, फिर अड़तालीस रन इन्होंने करे, फिर नाइन्टी टू रन भी इन्होंने करे। तो इनकी रिसेंट की फॉर्म काफ़ी अच्छी चल रही है, आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है दोस्तों। वहीं दोस्तों मुनाबा अली के बारे में बात करें, ग्रैंडली खेले हो तो इनको ज़रूर ट्राई करिएगा, और अगर पाकिस्तान वुमेन की टीम पहले बैटिंग करती है तो भी आप इनको स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। हालांकि रिसेंट फॉर्म के बारे में बात करें, लास्ट रन में दस रन इन्होंने करे, उससे पहले इकतीस रन इन्होंने करे थे, फिर पच्चीस रन इन्होंने करे, आठ रन इन्होंने करे, बारह रन करे। कंपेयर करें एमी जॉन्स से तो एमी जॉन्स का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रहा है, फॉर्म अच्छी रही है दोस्तों, बट इनको भी आप ट्राई कर सकते हो, नंबर चार पे बैटिंग करती है। फिलहाल मैं एमी जॉन्स को अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं अगर मैं बैटिंग में बात करूँ, हेदर नाइट का आपके पास अच्छा ऑप्शन होने वाला है। बैटिंग ऑर्डर जो रहता है वो नंबर चार पे रहता है। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, फोर्टी नाइन रन इन्होंने करे, उससे पहले दोस्तों सिक्सटी टू रन इन्होंने करे थे, फिर थर्टी वन रन इन्होंने करे, थर्टी सेवन रन इन्होंने करे। रिसेंट फॉर्म इनकी भी अच्छी रही है, आप इनको भी अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो। डैनी वाइट के बारे में बात करें, लास्ट रन में जल्दी आउट हो गई एक रन पे, और अगर मैं उससे पहले भी बात करूं दोस्तों 57 रन इन्होंने करे थे, फिर 11 रन करे, 4 रन करे, बट उससे पहले और भी मैचेस देखोगे वहाँ पे भी फॉर्म इतना कुछ खास नहीं रहा। अभी मैं इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ, आप चाहो तो इनको ट्राई करके चल सकते हो दोस्तों।
अमीन के बारे में अगर हम बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में, किस नंबर पे आपको बैटिंग करते हुए नजर आएगी, सिद्रा अमीन आपको ओपन करते हुए नजर आएगी। लास्ट में नौ रन करे, उससे पहले चार रन करे थे। फिर दोस्तों 48 रन इन्होंने करे, 15 रन इन्होंने करे, 63 रन इन्होंने करे। ये अच्छी प्लेयर है, ये रन करके दे सकती है पाकिस्तान वुमेन की तरफ से, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ दोस्तों। मार्क के बारे में बात करें, एक और आपके पास अच्छा ऑप्शन होने वाला है। नंबर चार बैटिंग सॉरी ओपन करेगी, लास्ट में जल्दी आउट हो गई चार रन पे, उससे पहले अगर मैं बात करूँ थर्टी फोर रन करे, ट्वेंटी सिक्स रन इन्होंने करे, थर्टी थ्री रन इन्होंने करे, नाइनटीन रन इन्होंने करे। इस मैच में मैं इनके ऊपर रिस्क लेके चल रहा हूँ। आप चाहो तो सेफ ऑप्शन डैनी वाइट को भी अपनी टीम में लेके चल सकते हो। स्टम्प्स के बारे में अगर हम बात करते हैं दोस्तों, बैटिंग ऑर्डर रहेगा नंबर तीन पे। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, थर्टी फाइव रन करे, उससे पहले सिक्स रन इन्होंने करे, फिर टेन रन इन्होंने करे, नाइन रन करे। आप चाहो तो इनको ट्राई करके चल सकते हो दोस्तों। एफ कैम्प के बारे में बात करें, बैटिंग ऑर्डर नंबर पाँच पे रहेगा। अगर आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो, लेकिन फिर आप इंग्लैंड वुमेन के टॉप ऑर्डर के प्लेयर को ड्रॉप कर दीजिएगा, क्योंकि अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो ये मिडल ऑर्डर में अच्छा कर सकती है। बाकी फिरोज़ा आपको ओपन करते हुए नजर आएगी। लास्ट में सत्रह रन करे, उससे पहले चौदह रन इन्होंने करे, फिर चार रन इन्होंने करे, इक्कीस रन इन्होंने करे, चौदह रन करे। ऐसी प्लेयर है जो दस पंद्रह रन तो ईजिली आपको करके दे देगी। बाकी लंबी पारी शायद ना खेल पाए तो आप ट्राई कर सकते हो दोस्तों। वहीं दोस्तों अगर यहाँ से हम नतालिया के बारे में बात करें, बैटिंग ऑर्डर नंबर छः पे रहता है। लास्ट में चार रन करे, उससे पहले ट्वेल्व रन इन्होंने करे, फिर फाइव रन करे, जीरो पे आउट हो गई। थोड़ा सा फॉर्म इतना अच्छा नहीं है तो स्मॉल लीग में तो रिस्क हो जाएगा, इसलिए मैं ड्रॉप करके चल रहा हूँ। तीन आपके पास अच्छे ऑप्शन है बैटिंग में जिनको हमने रख लिया है। ऑलराउंडर के बारे में बात करें दोस्तों, इसकी बार लास्ट मैच खेली नहीं थी, ये मैच खेलेगी। नंबर चार पे बैटिंग करती है, नंबर तीन पे आ जाएगी, प्लस बॉलिंग करेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो अगर खेलती है, बट अभी नहीं खेल रही तो इसलिए मैं साइड में लेके चल रहा हूँ। बाकी दार के बाद नीदा दार के बारे में बात करें, नंबर पाँच बैटिंग करेगी। लास्ट मिनट में पाँच रन करे, उससे पहले चार रन इन्होंने करे, फिर दो रन करे, फिर सत्रह रन करे। रिसेंट के पाँच मैचेस में छः विकेट इन्होंने निकाले। बैटिंग थोड़ी सी डाउन रही है दोस्तों, इतना कुछ खास कर नहीं पाई, लेकिन बॉलिंग इनकी हमेशा से अच्छी रहती है, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। फतीमा सना के बारे में बात करें, बैटिंग ऑर्डर के बारे में बात करें, नंबर सात रहता है। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, सोलह रन करे, उससे पहले तीन रन करे, फिर जीरो रन करे, फिर जीरो रन करे। रिसेंट के पाँच मैचेस में सिर्फ दो ही विकेट मिल पाए दोस्तों। आप चाहो तो ड्रॉप करने का रिस्क भी लेके चल सकते हो। अभी तो मैं इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ इस मैच में। कैप्सी के बारे में बात करें, नंबर तीन बैटिंग करती है। लास्ट में पाँच रन करे, उससे पहले छः रन करे, फिर जीरो रन करे, फिर पच्चीस रन इन्होंने करे दोस्तों, फिर अगेन पच्चीस रन करे थे। हालांकि फॉर्म इतना कुछ खास नहीं रहा, बट ये एक ऐसी हिटी हिटर प्लेयर है, अगर एक बार दस पंद्रह रन कर दिए, शुरुआत अच्छी मिल गई तो लंबी पारी खेल के दे सकती है, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ।
डीन के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, एक और आपके पास अच्छी ऑप्शन होने वाली है, स्पिन बॉलिंग करवाएगी। और रिसेंट के अगर मैं पाँच मैचेस के बारे में बात करूँ ना दोस्तों, तो सात विकेट इन्होंने निकाले, तो आप भी रख सकते हो। बाकी गिब्सन एक और आपके पास अच्छा ऑप्शन होने वाला है। लास्ट मिनट में कोई विकेट नहीं निकाल पाई, रिसेंट के पाँच मैचेस में सिर्फ चार ही विकेट निकाल पाई है। लेकिन अगर बैटिंग से बात करूँ लास्ट पाँच मैचेस के बारे में, तो हंड्रेड प्लस रन इन्होंने करे, इस चीज़ को ध्यान में रखना। पहले अगर इनकी टीम बैटिंग करती है इंग्लैंड वुमेन, तो आपके लिए ज़्यादा अच्छी ऑप्शन बनने वाली है। फिलहाल मैं दोनों को ही अपनी टीम में रख रहा हूँ, चार हमारे ऑलराउंडर रहेंगे। बॉलिंग के बारे में बात करें दोस्तों, सोफी आपके पास मस्त ऑप्शन है, जिनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। हर मैच में विकेट ऑलमोस्ट निकाल देती है। रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में बात करूँ, नौ विकेट इन्होंने निकाले। पाकिस्तान वुमेन से अगर सिद्रा इकबाल को आप रखते हो तो ये एक ऐसी प्लेयर है दोस्तों, बॉलर है जो रिसेंट में सादिया इकबाल विकेट निकालते हुए आ रही है। लास्ट मैच में भी दो विकेट निकाले और रिसेंट के चार मैचेस में अभी तक छः विकेट इन्होंने निकाल दिए। बेल के बारे में बात करूँ, लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस आता, पहले इनकी टीम बॉलिंग करती है तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेथ में बॉलिंग डालती है। रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में बात करूँ दोस्तों, आठ विकेट इन्होंने अभी तक निकाले। बाकी सारा ग्लेन एक और आपके पास अच्छा ऑप्शन होने वाला है। लास्ट मैच में चार विकेट निकाली, रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में बात करूँ, सात विकेट इन्होंने अभी तक निकाले हैं। आप क्या कर सकते हो, अगर इंग्लैंड वुमेन पहले बॉलिंग करती है तो आप बेल के साथ जाइए और बैटिंग करती है तो ग्लेन को भी रख सकते हैं, ये भी एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है। इनके अलावा अगर हम यहाँ से बात करें, टी हसन का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें, टूबा हसन लास्ट में एक विकेट निकाली, रिसेंट के पाँच मैचेस में अभी तक पाँच विकेट निकाली, ग्रैंड लीग में एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है। शमीम के बारे में बात करें, लास्ट में कोई विकेट नहीं निकाल पाई और रिसेंट के पाँच मैचेस में सिर्फ एक ही विकेट अभी तक निकाली है दोस्तों। इनके अलावा अख्तर का आपके पास अच्छा ऑप्शन होने वाला है। अगर पहले इनकी टीम बॉलिंग करती है तो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन ये आपके लिए बन सकती है। वाहिद अख्तर और रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है, रिसेंट के पाँच मैचेस में चार विकेट अभी तक इन्होंने निकाले हैं। फिलहाल मैं यहाँ से सिद्रा इकबाल को अपनी टीम में रख रहा हूँ, सोफी हो जाएगी और ग्लेन, तीन हमारे बॉलर रहेंगे। कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में बात करें, जिनको आप इस मैच में कैप्टन और वाइस कैप्टन कर सकते हो। देखो अगर नताली स्कीवर खेलती है तो भाई फिर तो कोई सोचने समझने की बात ही नहीं है, उनको आप सी वी सी कर सकते हो। अगर मैं आपको लोगों के बारे में बोलूँ तो कैप्सी को लेके चल रहे हो और ग्लेन को लेके चल रही है, ये दोनों ही रिस्की प्लेयर है। चल जाए तो काफ़ी अच्छे पॉइंट दे देगी, नहीं चले तो अब कुछ पॉइंट शायद ना दे। अगर आप सेफ जाना चाहते हैं और बेस्ट ऑप्शन तो मेरे को लगता है नीरा दार एक अच्छा ऑप्शन होने वाला है। हालांकि पाकिस्तान वुमेन थोड़ी सी वीक टीम लग रही है तो शायद इतने अच्छे पॉइंट नहीं थे, बट ये एक अच्छी प्लेयर है, ऑलराउंडर है। बाकी मैं इस मैच में सोफी को करूंगा कैप्टन, क्योंकि ये हमेशा ऐसी प्लेयर रही है जो आपको विकेट निकाल के दे ही देती है। दस में से नौ मैच में तो आपको हमेशा विकेट निकाल के दे ही देगी। और वाइस कैप्टन के बारे में अगर मैं बात करूँ तो हेदर नाइट के साथ जा रहा हूँ दोस्तों। बाकी यहाँ से एक प्लेयर गिब्सन को भी आप जरूर कर सकते हैं, सीवीसी पहले बैटिंग करती है इंग्लैंड वुमेन तो। फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू, आप इस टीम के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगी, लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम से जुड़ जाइए। बाकी वीडियो अच्छा लगता हो तो इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों।